नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है तन्मय, आप देख रहे हैं Tech Unique. आज हमारे पास है micromax का airfunk 1 pro. Let's start the video. जैसे कि आप देख सकते हैं ये है airfunk 1 pro का बॉक्स। यहाँ पे जो है काफ़ी अच्छी पैकेजिंग करी गई है, काफ़ी अच्छा डिजाइनिंग करा गया है। इसके पहले यहाँ पे जो है मैंने एयरफंक 1 का भी जो है अनबॉक्सिंग करा है। अगर आपको वीडियो देखना है तो गाइस यहाँ पे जो है आई बटन में आपको देखने को मिल जाएगा। ये जो है मैं यहाँ पे airfunk 1 pro की अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। तो यहाँ पे बॉक्स ओपन करते से ही यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है एयरफंक। इसको ऊपर करते से ही सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे tws। पैकेजिंग के बारे में अगर मैं कहना चाहूँ, काफ़ी प्रीमियम पैकेजिंग दी गई है। इसको यहाँ पे ऊपर कर लेते हैं। ये आ गया अपने हाथ में tws, काफ़ी बढ़िया यहाँ पे लग रहा है। इसको रखते हैं थोड़ी देर के लिए साइड में, नीचे देख लेते हैं और क्या-क्या देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको जो है सारी एक्सेसरीज देखने को मिलती है, extra ear tips, USB type C का केबल, साथ में जो है आपको यहाँ पे एक यूजर गाइड और यहाँ पे वारंटी देखने को मिलता है एक साल का, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये सब चीज़ यहाँ पे रख देते हैं साइड में और देखते हैं यहाँ पे tws की तरफ। तो ये है micromax का airfunk 1 pro. यहाँ पे आप देख सकते हैं, फिजिकल ओवरव्यू दे देता हूँ। सामने की तरफ आपको एक एलईडी इंडिकेटर देखने को मिलता है, जो कि आपने अभी देखा, ये देख सकते हैं आप यहाँ पे इंडिकेटर देखने को मिल रहा है। इनका यहाँ पे ब्रांडिंग दिया गया है, पीछे की तरफ कुछ इन्फॉर्मेशन लिखा हुआ है, नीचे की तरफ जो है यहाँ पे एक यूएसबी टाइप सी का पोर्ट देखने को मिलता है। साथ ही साथ जो है यहाँ पे अगर मैं हिंज की बात करूँ तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का हिंज लग रहा है, काफ़ी अच्छा प्रीमियम फील दे रहा है यहाँ पे। वहीं पे अगर मैं बात करूँ यहाँ पे जो है प्लास्टिक की क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है, काफ़ी प्रीमियम फील दे रहा है हाथ में यहाँ पे। ओवरऑल जो है मैं यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी के मामले में इसको रेटिंग देना चाहूँगा 4.5 आउट ऑफ 5। यहाँ पे बड्स में भी जो है आपको प्लास्टिक की बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलती है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक यूज़ करा गया है, थोड़ा सा प्रीमियम क्वालिटी का प्लास्टिक यूज़ करा गया है। वाइट वाला जो है काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है यहाँ पे देखने में। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है यहाँ पे काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन के साथ आता है। इसको जल्दी से एक बार पहन के देख लेते हैं कैसा फिटिंग आता है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे जो शेप है वो एयरपॉड जैसा ही है, तो यहाँ पे फिटिंग जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया आ रही है। आराम से आप जो है इसे जॉगिंग के लिए और रनिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। कनेक्टिविटी की बात करूँ, यहाँ पे आपको ब्लूटूथ 5.2 देखने को मिलता है। काफ़ी इंस्टेंटली ये जो है पेयर हो जाता है। पेयर करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे लिड ओपन करना है, ईयरबड्स को केस से बाहर निकालना है और गाइज यहाँ पे आपको जो है रिफ्रेश कर लेना है आपके फोन में। यहाँ पे आप देख सकते हैं airfunk 1 pro के नाम से आ चुका है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है कनेक्ट हो चुका है। आउट ऑफ द बॉक्स यहाँ पे जो है आपको 90% बैटरी देखने को मिलता है। अगर मैं इसके सेटिंग्स में जाता हूँ तो गाइज यहाँ पे जो है आपको डिफॉल्ट में use high quality audio on देखने को मिलता है और गाइज इसमें जो है सरप्राइजिंगली एप्टिक्स का सपोर्ट देखने को मिलता है, जो कि मुझे यहाँ पे काफी ज्यादा बढ़िया लगा है। जल्दी से इसमें कुछ गाने वगैरह सुनता हूँ और बताता हूँ आपको इसकी साउंड क्वालिटी के बारे में। यहाँ पे जो है मैंने काफी सारे गाने सुने। ओवरऑल इसका साउंड स्टेज जो है वो एक बैलेंस साउंड स्टेज है, काफी अच्छा यहाँ पे आपको साउंड सुनने में आ रहा है। मैंने जो है यहाँ पे बेस वाले गाने सुने, मैंने यहाँ पे अकूस्टिक सुने, रॉक भी यहाँ पे सुने, ट्रेबल्स काफी अच्छे तरीके से ट्यून करे गए हैं। ट्रेबल्स वगैरह जो है काफी बढ़िया तरीके से यहाँ पे सुनने में आ रहे थे। क्लैरिटी काफ़ी अच्छा है, वोकल्स यहाँ पे सुनने में काफ़ी ज़्यादा सही लग रहे थे। ओवरऑल यहाँ पे जो है साउंड क्वालिटी बैलेंस रखी गई है। बेस की अगर मैं बात करूँ तो गाइस यहाँ पे आपको बूमी बेस देखने को नहीं मिलता, यहाँ पे आपको बैलेंस्ड बेस देखने को मिलता है। जब भी जो है बेस आता है, बेस वाला पार्ट जो आता है गाने में, तब आपको बेस फील होगा, बट उतना बूमी बेस आपको फील नहीं होगा जितना यहाँ पे आपको बोट वगैरह में फील होता है, या फिर जितना आपको यहाँ पे micromax के एयरफंक वन में फील होता है, उतना यहाँ पे आपको बेस जो है नहीं देखने को मिल रहा। यहाँ पे बेस जो है बैलेंस क्वालिटी का देखने को मिल जाता है। ओवरऑल साउंड क्वालिटी जो है काफी ज्यादा बैलेंस्ड है। यहाँ पे जो है मुझे बैलेंस साउंड क्वालिटी काफी ज्यादा पसंद आती है, क्योंकि यार यहाँ पे जो है नेटफ्लिक्स वगैरह देखने में और यहाँ पे अमेजॉन प्राइम वगैरह देखने में काफी ज्यादा मजा आने वाला है इसमें, क्योंकि इसमें जो है क्लैरिटी काफी अच्छी होती है। जो बैलेंस्ड ईयरफोन्स होते हैं उसमें आपको साउंड क्वालिटी काफी ज्यादा प्रीमियम सुनने में आती है। इसी में वही बात है, यहाँ पे काफी प्रीमियम साउंड क्वालिटी लगी है मुझे इसकी। यहाँ पे आपको एप्टेक्स का सपोर्ट देखने को मिलता है, इसी कारण से जो है इसके साउंड की क्वालिटी काफी अच्छी सुनने में आती है एज कंपेयर टू बाकी सारे tws. यहाँ पे जो है एप्टेक्स आपको काम करता हुआ दिखता है, काफी अच्छी क्लैरिटी, काफी अच्छा बेस और ओवरऑल जो एक साउंड स्टेज होता है वो एक काफी अच्छा आपको सुनने में आता है इसमें। इसको मैं यहाँ पे रेटिंग देना चाहूंगा 4.6 आउट ऑफ 5। टच कंट्रोल्स की बात करता हूं तो गाइस यहाँ पे जो है आपको काफी बढ़िया टच कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं। टच सेंसर काफी अच्छी क्वालिटी का दिया गया है। यहाँ पे जो है आपको वॉल्यूम अप डाउन करने का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। कॉल रिसीव वगैरह भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। बट गाइस यहाँ पे जो है आपको कोई भी तरीके का वॉइस चेंजर देखने को नहीं मिलता। ये मुझे यहाँ पे थोड़ा सा खराब लगा है, क्योंकि इनके जो सस्ते वर्जन है जो कि यहाँ पे एयरफंक वन है उनमें आपको जो है वॉइस चेंजर देखने को मिलता है। अगर यहाँ पे भी वॉइस चेंजर देखने को मिलता तो काफी बढ़िया बात हो जाती है। यहाँ पे माइक्रोफोन की क्वालिटी सुन लेते हैं। यहाँ पे आपको जो है मैं माइक्रोफोन का सैंपल देने वाला हूँ, तो ये रहा आपके सामने माइक्रोफोन सैंपल। बाकी मुझे जो है इसका माइक्रोफोन काफी अच्छा लगा है।
तो अभी अभी जो आवाज सुनने ये रिकॉर्ड हो रहा है Micromax air funk 1 के माइक्रोफोन से। और गाइस यहाँ पे जो है फैन ऑफ है, एसी चालू है, तो आपको यहाँ पे सुन करके जज करना है कि कैसा जो है नॉइस ये कैप्चर कर रहा है, कैसा मेरा आवाज ये कैप्चर कर रहा है। वैसे मुझे जो है इसका माइक्रोफोन काफी ज्यादा पसंद आया है, काफी अच्छी क्वालिटी का माइक्रोफोन यूज करा गया है। अगर आप इसे मीटिंग वगैरह में यूज करेंगे तो गाइस आपको जो है काफी अच्छी क्वालिटी सुनने में आएगी इसके माइक्रोफोन से। तो अभी जो है मैंने फैन ऑन कर दिया ताकि आपको सुनने में आए कि कितना जो है ये नॉइस कैप्चर कर रहा है इसका माइक्रोफोन और मेरा आवाज ये कैसे कैप्चर कर रहा है, ये यहाँ पे आपको सुन करके जज करना है। मुझे जो है यहाँ पे इसका माइक्रोफोन काफी ज्यादा बढ़िया लगा है, नॉइस कैंसिलेशन भी काफी अच्छा कर लेता है ये।
कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करूँ तो गाइज यहाँ पे जो है आपको IP44 की रेटिंग देखने को मिलती है, जो कि मुझे यहाँ पे काफी ज्यादा सही लगा है। IP44 का मतलब ये होता है कि इसमें जो है आपको डस्ट एंड वाटर प्रूफिंग दोनों देखने को मिलता है। इस प्राइस पॉइंट में ऐसा कोई भी tws नहीं है जो कि आपको यहाँ पे डस्ट और वाटर रेजिस्टेंट दोनों साथ में दे रहा है। काफी ज्यादा बढ़िया है ये। साथ में आपको जो है इसमें ई एन सी का सपोर्ट देखने को मिलता है, एनवायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन, जो कि यहाँ पे अच्छा काम करता हुआ दिखता है। इस प्राइस के हिसाब से यहाँ पे ई एन सी जो है काफी अच्छा है। और आपको यहाँ पे इसके माइक्रोफोन में क्वालकॉम का सी वी सी टेक्नोलॉजी देखने को मिलता है, क्वालकॉम सी वी सी 8.0, जो कि यहाँ पे नॉइस और एको को कैंसिल आउट करता है जब भी आप इसके माइक्रोफोन को यूज करते हैं कॉलिंग वगैरह के लिए या फिर मीटिंग के लिए। तो गाइज आपने जो है यहाँ पे माइक का ऑडियो क्वालिटी तो सुन ही लिया, यहाँ पे काफी अच्छे यहाँ पे माइक्रोफोन सुनने में आते हैं। बैटरी लाइफ एंड चार्जिंग की बात करूं, बैटरी क्वांटिटी यहाँ पे आपको केस में देखने को मिलता है 470 एम एच की, और यहाँ पे आपको बड्स में देखने को मिलता है 40 एम एच की बैटरी। यहाँ पे जो है micromax ने क्लेम किया है कि आपको जो है 32 आवर्स का बैटरी बैकअप देखने को मिलने वाला है केस के साथ, और ये जो बड्स है आपको यहाँ पे 7 घंटे का प्लेबैक टाइम देने वाले हैं। हालांकि दोस्तों मुझे ऐसा नहीं लगता कि ये 40 एम एच की बैटरी जो यहाँ पे बड्स के अंदर दिए गए हैं ये आपको 7 घंटे का बैटरी बैकअप दे पाएंगे। मुझे ऐसा लगता है कि ये जो है आपको 4.5 से 5 घंटे का बैटरी बैकअप दे देंगे, क्योंकि इसमें जो है सिर्फ 40 एम एच का बैटरी है, तो यहाँ पे जो है थोड़ा सा आपको कम बैटरी लाइफ देखने को मिलेगा, 4.5 से 5 घंटे का। चार्जिंग की बात करूँ तो गाइस यहाँ पे आपको यूएसबी टाइप सी का पोर्ट देखने को मिलता है, और यहाँ पे केस और बड्स को फुल चार्ज करने के लिए 1.5 आवर्स का टाइम लग जाता है, जो कि यहाँ पे काफी अच्छी टाइमिंग है। बट यहाँ पे आपको कोई भी तरीके का फास्ट चार्जिंग देखने को नहीं मिलता, तो ये थोड़ी सी बुरी बात लगी है। अब मैं अगर अपने वर्डिक्ट की बात करूँ तो गाइस यहाँ पे जो है काफी अच्छी tws है, दो हजार पांच सौ रुपए में आपको मिल रहे हैं micromax का airfunk 1 pro। हालांकि इसका डायरेक्ट कंपटीशन यहाँ पे है रियलमी के बड्स Q2 के साथ, जो कि यहाँ पे आपको काफी सारे चीजें ऑफर करता है, जो कि आपको यहाँ पे काफी सारे चीजें देता है, गेमिंग मोड देता है, ANC आपको ऑफर करता है, साथ ही साथ काफी सारे फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं रियलमी के बड्स Q2 में। तो गाइस उसके साथ यहाँ पे अगर आपको कंपैरिजन चाहिए नीचे आप कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। वैसे मुझे पता है आप लोग कहोगे कि इसको जो है कंपेयर करते हैं। ओवरऑल मुझे Micromax airfunk 1 Pro काफी बढ़िया लगा है, प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफी ज्यादा सही है। यहाँ पे अगर मैं कहना चाहूँ ये tws जो है मेड इन इंडिया है, फुल्ली मेड इन इंडिया है, कोई भी पार्ट्स यहाँ पे जो है चाइना से मंगवाए नहीं गए हैं, फुल्ली मेड इन इंडिया है। तो मुझे जो है काफी सही लगा है देख करके कि जो है इतना अच्छा क्वालिटी का यहाँ पे मेड इन इंडिया भी हो सकता है। काफी अच्छी tws है, मेरी तरफ से यहाँ पे दो हजार पांच सौ रुपए के अंडर में रिकमेंडेड रहेगा। इतना था इस वीडियो में। अगर आपको इन्हें बाय करना है नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके आप इन्हें बाय कर सकते हैं। इतना था इस वीडियो में। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।